कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं चार बजे की चार बड़ी खबरें, जिसमें हम बात करेंगे आज चार बड़ी खबरों पे। तो रुक करते हैं अपनी पहली खबर की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज प्रयागराज पहुंचे, जहां वो महिला सशक्तिकरण सम्मेलन में हिस्सा लेने पहुंचे। इसमें मोदी स्वयं सहायता समूह यानी कि एसएचजी की महिलाओं से बातचीत की। कार्यक्रम में मोदी ने स्वयं सहायता समूह की एक लाख साठ हजार सदस्यों के खाते में एक हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट फंड ट्रांसफर किया। इसके अलावा पीएम मोदी ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत एक लाख एक हजार लाभार्थियों के खाते में बीस हजार करोड़ की धनराशि भी ट्रांसफर की। साथ ही जनता को कार्यकाल के बारे में बताया किस तरह से बीजेपी ने अपने काम किए हैं और जो कार्यकाल रहा है उसको देखते हुए साथ ही विपक्ष पर जमकर निशाना भी साधा। जिस तरह से विकास कार्य किया जा रहा है उन तमाम मुद्दों पर बात करी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, सीएम योगी ने। महिलाओं को किस तरह से सशक्त बनाया जा रहा है, महिला सशक्तिकरण सम्मेलन में शामिल होकर पीएम मोदी ने बताया महिलाओं के लिए जो भी योजनाएं लाई जा रही हैं सभी के बारे में बात की गई। प्रयागराज दौरे पर रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, आज उनके साथ सीएम योगी आदित्यनाथ और कई बड़े नेता भी मौजूद रहे। बड़ी सौगात दी गई है प्रयागराज की जनता को और आज प्रयागराज में महिला सशक्तिकरण सम्मेलन में शामिल होने के लिए खासतौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रयागराज पहुंचे थे। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, आज क्या कुछ सौगातें दी हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता को?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फिलहाल इन दस दिनों में दूसरा दौरा रहेगा। इसके पहले वो अठारह जो दिसंबर को शाहजहाँपुर पर गए थे, वहाँ पर उन्होंने जो गंगा एक्सप्रेस वे उसका शिलान्यास किया था। पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा गंगा एक्सप्रेस वे जो बना बनाया जाएगा, जो कि मेरठ से प्रयागराज को जोड़ेगा। इसके साथ ही आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रयागराज दौरा है, वहाँ पर उन्होंने महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम के तहत लगभग लगभग एक लाख साठ हज़ार जो महिला स्वयं सहायता समूह हैं, जो महिलाएं जो स्वरोजगार करती हैं, उनके लिए उनके जो खाते हैं उनमें रिवॉल्विंग फंड यानी सहायता राशि, अनुदान राशि ट्रांसफ़र की है। इसके साथ ही उन्होंने जो कन्या सुमंगला योजना है, जो जो केंद्र सरकार की बहुत बड़ी योजना है, उसके तहत तहत लगभग लगभग एक लाख एक हज़ार जो कन्या है उनके खाते में दो हज़ार रुपये की राशि ट्रांसफ़र की है, जिस जो उनके कन्या सुमंगला योजना के अंतर्गत दी गई है। तो बड़ा कार्यक्रम था निश्चित रूप से। इसके साथ ही साथ जिन्होंने लगभग लगभग पचहत्तर देश जो प्रदेशों से जो पचहत्तर जो जिले हैं वहाँ से उत्तर प्रदेश की महिलाएं आई थी, उन्होंने उन्होंने बात भी की और साथ ही कुछ चीज़ें साझा भी की है कि क्या कुछ बेहतर हो सकता है आगामी जो समय में महिलाओं के लिए।
गौरव, जिस तरह से महिला सशक्तिकरण सम्मेलन में खुद पीएम मोदी शामिल होने पहुंचे हैं, वो दिखा रहे हैं कि महिलाओं को लेकर हम आगे चल रहे हैं। जिस तरह से महिलाओं को अभी तक साथ लेके प्रियंका गांधी चल रही थी, तो क्या देखने को मिलेगा, किसकी तरफ महिलाओं का रुझान रहेगा?
बता दूं कि जैसे ही चुनाव आते हैं वैसे वैसी तब्दीलियाँ होती रहती, तमाम चीज़ें ऐसी होती हैं जो बताई जाती है कि हम ये बेहतर करेंगे, जनता को अपने पाले करने का प्रयास किया जा रहा है। कभी सम्मेलन किए जाते हैं, कभी रैली होती है, कभी कभी आम सभा होती है। इसी कड़ी में जिस तरह से अभी प्रियंका गांधी ने एक बड़ा कार्ड खेला था, बड़ी बात की थी, बड़ा राजनीतिक दावा कहा था, उन्होंने कहा कि स्कूटी भी देंगे, उन्होंने कहा हम पढ़ाई भी देंगे। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा था कि हम एक बड़ा बात उन्होंने कही थी, चालीस परसेंट महिलाओं को उत्तर प्रदेश के चुनाव में हम सीटें देंगे, यानी दावेदार बनाएंगे। तो बड़ा उनका दाव था, उसको देखते हुए लगातार प्रयास किए जा रहे थे कि कुछ ऐसी रणनीति बनानी चाहिए, क्योंकि ये जो महिला शक्ति सम्मेलन है ये पहले नहीं हुए हैं। अगर मैं सम्मेलनों की बात करूं तो 2017 चुनाव की बात करूं, 2014 चुनाव की बात करूं, 2019 चुनाव की बात करूं, तो हमेशा सामाजिक वर्ग सम्मेलन होते थे, प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन होते थे, बूथ अध्यक्ष सम्मेलन होते थे। पर ये पहली बार जो महिला सशक्तिकरण सम्मेलन किए जा रहे हैं, तो निश्चित रूप से जो देश की आधी आबादी है, जो घरों में रहती है, जो और जो कामकाजी भी हैं, गृहिणी भी हैं, आज पुरुषों के कदम से कदम मिला के चल रही हैं और उनका एक घर में स्थान भी, क्योंकि कुछ चीज़ योजनाएं ऐसी हैं कि महिलाओं को मुखिया ही माना गया है। खासतौर से राशन जो वितरण प्रणाली है उसमें महिलाओं को मुखिया बनाया गया है, महिलाओं के नाम से ही राशन कार्ड बनता है, चाहे बीपीएल हो या अन्य हो। तो उसको देखते हुए बड़ा जो सरकार ने बड़ा एक प्रयास किया है और भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी की जो प्रधानमंत्री है उनके नेतृत्व में लगातार ऐसे काम कर रही है उत्तर प्रदेश में, जो इसको चुनाव के लिए बहुत बेहतर होंगे और आने वाले समय में एक बेहतर पहल साबित होंगे। जिस तरह से अभी हाल में ही कैबिनेट में बड़ा प्रस्ताव पास हुआ है कि जो शादी की उम्र वो अठारह साल से इक्कीस साल की जाएगी, कुछ ऐसे जो रहेंगे जो महिला आबादी है, जो महिला का वोट है, उसमें अपने पाले में करने का प्रयास सरकार द्वारा किया जा रहा है कि किस तरह से उत्तर प्रदेश में महिलाओं की जो भागीदारी है, महिलाओं का वोट बैंक है, उसको अपने पाले में किया जाए।
गौरव, अभी तक देखा जाता था कि घर के बाकी अन्य सदस्य जिसको वोट देने के लिए कहते थे, महिलाएं भी उनको ही वोट देती थी, और अब महिलाओं के लिए काम किया जा रहा है, महिलाओं के नाम पे वादे और दावे किए जा रहे हैं, तो क्या महिला इस ओर भी देखेंगी? क्या महिलाएं देखेंगी कि हमारे लिए काम किया जा रहा है, हमारे बारे में सोचा जा रहा है, तो हम इस पार्टी को वोट दें? तो क्या विचारधारा बदल रही है देश की?
विचारधारा बिल्कुल बदल रही है, क्योंकि कुछ ऐसी योजनाएं, बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जो महिलाओं से जुड़ी हुई है और ख़ास तौर से वो महिलाएं योजना महिलाओं के लिए ही हो, चाहे उज्ज्वला योजना की बात करें या तमाम ऐसी योजना है, कन्या सुमंगला योजना हो गया, जो कन्या विवाह योजना, तमाम ऐसी योजनाएं जो जो सीधे सीधे महिलाओं से जुड़ी हुई है और महिलाओं के लिए ही बनाई गई है, उनके सोच के लिए बनाई गई है, जिससे वो स्वावलंबी हो सके। इसके अलावा तमाम ऐसे कार्यक्रम हैं जो स्वयं सहायता समूह चलाए जा रहे हैं, वो भी महिलाओं को देखते ही बनाए गए हैं और महिलाओं को देखते ही उनको अनुदान राशि प्रदान की जा रही है। तो तमाम ऐसी योजनाएं हैं, तमाम ऐसे वादे हैं जो महिलाओं को देखते हुए किए गए, वो चल रहे हैं। इसको देखते हुए माना जा सकता है कि महिलाएं अब स्वयं निर्णय लेने में सक्षम है और वो देश की आबादी के साथ और देश के जो पुरुषों के साथ है कदम से कदम मिलाकर चल भी रही हैं और विकास के पथ पर अग्रसर है। तो अब उनको कमतर नहीं आया जा, जा सकता है। अब वो अपने फैसले लेने के स्वतंत्र हैं और हो सकता है कि चुनाव में भी वो अपने फैसले लें और एक विशेष पार्टी जो उनके लिए बेहतर लगेगी उसके लिए वोट करते नजर आएंगी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़े थे।
तो लगातार अब महिलाओं को भी आगे लेकर चल रही हैं पार्टियां, देख रही हैं खासतौर से उत्तर प्रदेश में, वो चाहे कांग्रेस की बात करें या फिर बात करें बीजेपी की। बीजेपी भी आज जिस तरह से इस सम्मेलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है, खुद पीएम मोदी प्रयागराज पहुंचे सम्मेलन में शामिल होने, तो ये इशारा कर रहा है कि किस तरह से आगे बढ़ाया जा रहा है, महिलाओं के सहारे आगे बढ़ने की कोशिश की जा रही है। अब रुक करते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। ऐश्वर्या राय बच्चन से बीते दिन घंटों तक ईडी ने दिल्ली में पूछताछ की, कई सवालों के जवाब मांगे और कई लेन देन का हवाला भी दिया गया। तो उधर समाजवादी पार्टी की राज्यसभा सांसद और ऐश्वर्या राय बच्चन की सासू मां जया बच्चन सदन में बुरी तरह उखड़ गई और बुरे दिनों का श्राप दे डाला। जया बच्चन ने कहा कि चुनाव आ रहे हैं इसलिए ये लोग टारगेट कर रहे हैं, ये लोग लाल टोपियों से घबरा गए हैं, ये लाल टोपी ही इन लोगों को कटघरे में खड़ा करेगी। बता दें गुस्से में आग बबूला हुई जया बच्चन ने यहां तक कह दिया कि आप लोगों के बुरे दिन आने वाले हैं, मैं आपको श्राप देती हूं। तो श्राप देती हुई नजर आई है जया बच्चन, खफा नजर आ रही है जिस तरह से ये जांच की जा रही है और ऐश्वर्या राय बच्चन को बुलाया गया, पूरा दिन जांच होती रही, बातचीत जो देखने को मिली है उसके बाद अब ये प्रतिक्रिया सामने आई है जया बच्चन की। और इस खबर पर भी हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़े हुए हैं। गौरव, जिस तरह से ये ईडी की पूछताछ चल रही है, क्या कहेंगे इस पे सबसे पहले?
सोलह में जर्मन पेपर है, उसने कुछ ये पनामा पेपर्स के नाम से कुछ मामले, कुछ डाटा लीक किया था। उस उस डाटा में ये था कि जो देश के कई राजनेता और अब सेलिब्रिटी ऐसी हैं जिनके जो पैसा है वो विदेशों में जमा है। तब से इसकी जांच चली आ रही है। इसको पनामा जो लीक मामला कहा जाता है, उसके तहत ही जो ऐश्वर्या राय बच्चन है उनसे पूछताछ की जाइए। कल लगभग यानी सोमवार को लगभग लगभग साढ़े पाँच घंटे उनसे पूछताछ की गई थी, क्योंकि ये जानकारी मिली थी उस पेपर्स के मामले से, सूत्रों के मामले से कि विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम यानी फेमा जो होता है उसका उन्होंने उल्लंघन किया था और अवैध रूप से विदेशी मुद्रा का उन्होंने भंडार किया था, जिसको देखते हुए उनसे साथ चर्चा हुई थी, उनकी पूछताछ की गई थी, लगभग साढ़े पाँच घंटे पूछताछ हुई थी। उसी पूछताछ को हवाला देते हुए संजय राउत ने ये कहा था, जो संजय राउत जो शिवसेना के प्रमुख हैं और शिवसेना के जो वहाँ के प्रवक्ता हैं, उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई आदमी संसद में या कोई ऐसी बात करता है, या सरकार के खिलाफ कोई बात करता है, तो उस पर उसके घर वालों पे, उससे जुड़े लोगों पर प्रतिक्रिया होने लगती है, जिसको जिसको लगातार लेते हुए जयपर जो आपकी जय बच्चन उन्होंने कहा था कि जानबूझ के हम लोग परेशान किया जा रहा है और सरकार डर चुकी है, इसलिए लाल टोपी वालों से इतनी डरी हुई है कि लगातार कार्रवाई हो रही है। और इसी कार्रवाई के चलते मेरी जो बहू है ऐश्वर्या राय बच्चन, उनसे भी साढ़े पाँच घंटे पूछताछ की गई है। तो ये बयान उनको आया था। उन्होंने हालांकि ये भी कहा कि मैं श्राप देती हूँ कि जल्दी इनके खराब दिन आएंगे, ये अच्छे दिन लाने का हवाला देते हैं पर इनके खराब दिन जरूर आएंगे। इस तरह की प्रतिक्रिया उन्होंने राज्यसभा सांसद के तौर पर संसद में कही।
सबसे बड़ी बात यह है कि जो ये पनामा पेपर्स मामला है बहुत पुराना चल रहा है, दो हज़ार सोलह से इसकी जांच चल रही है।
कितनी सच्चाई है कि इन सब के पीछे सरकार का हाथ है? जी गौरव, इसमें कितनी सच्चाई नजर आ रही है कि इसके पीछे सरकार का हाथ है? क्योंकि सपा के अभी तीन नेताओं पे भी आईटी का शिकंजा कसता हुआ दिखा था और अब जिस तरह से ऐश्वर्या राय बच्चन से ईडी जांच कर रही है, पूछताछ कर रही है, तो अब इसमें क्या कहेंगे, क्या लगता है? अभी जया बच्चन भी इसमें कह रही है कि सरकार डर गई है, यूपी वाले डर गए हैं, इस वजह से ये सब किया जा रहा है।
देखिए, चुनाव है, चुनाव में चुनाव में बयानबाजी का दौर तो जारी होता है। जिस तरह से अभी हाल में ही ये बात हुई थी कि जिस तरह समाजवादी पार्टी के नेताओं पे अभी आयकर विभाग की जांच मारी थी और गए थी, जांच वहां पर की गई, हालांकि कुछ उनको बेहतर नहीं मिला है, जांच अभी भी चल रही है, ईडी भी गई थी। उसके साथ ही जो पनामा पेपर्स मामला आपको दो हज़ार सोलह से इसकी जाँच चल रही है और लगातार इसमें जो भी लोग संलिप्त हुए थे, जिनके नाम आए थे, उनसे समय समय पर पूछताछ होती रही है। पर चूंकि अभी चुनाव का समय है और चुनाव का समय अगर किसी बा-, बात की फाइल खुलती है या पूछताछ होती है तो ये आरोप लगना बिल्कुल जायज़ है और लाजमी भी है कि कोई आरोप, कोई ना कोई इसका आरोप लगाएगा, कि उससे जुड़े हुए लोग, परिवार के लोग इसका आरोप जरूर लगाएंगे कि चुनाव के समय ही ये जांच क्यों हो रही है और पूछताछ क्यों हो रही है, हमको डराया जा रहा है और लोग हमसे डर गए हैं, इसलिए इस तरह की जांचों के माध्यम से हमको, हमारे परिवारों को, परिवार वालों को परेशान किया जा रहा है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। तो सीधे तौर पे देखा जा रहा है कि जया बच्चन ने अब इसे राजनीतिक रूप दे दिया है। हालांकि पहले भी चर्चा का विषय बनी रही थी ऐश्वर्या पनामा पेपर्स को लेके, लेकिन अब एक बार जब फिर से जांच शुरू हुई तो इस पे उनकी सास की प्रतिक्रिया सामने आई है। जो जया बच्चन ने कहा है कि सरकार डर गई है, इसलिए लाल टोपी वालों पे और उनके परिवारों पे इस तरह से कार्रवाई कराई जा रही है। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। कोरोना वायरस का संक्रमण संसद तक भी पहुंच गया है। बहुजन समाज पार्टी के सांसद कुंवर दानिश अली कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। ट्वीट कर उन्होंने इसकी जानकारी दी है। चिंता की बात यह है कि दानिश अली कल तक की संसद की कार्यवाही में शामिल थे। ऐसे में दूसरे सांसदों के भी संक्रमित होने का खतरा बढ़ गया है। बता दें कि देश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के 200 मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें सबसे ज्यादा मामले महाराष्ट्र और दिल्ली से सामने आए हैं। तो कोरोना का खतरा बढ़ता हुआ जा रहा है और नजर आ रहा है। अब सांसद कुंवर दानिश अली भी कोरोना संक्रमित हो गए हैं और इससे एक बड़ा खतरा यह है कि बीते दिन वो संसद की कार्यवाही में पेश भी रहे थे, तो क्या बाकी लोगों तक भी इसकी पहुंच हो सकती है, ये एक बड़ा सवाल है। और इस वक्त देश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन का खतरा भी नजर आ रहा है, जिसके अभी तक 200 मामले सामने आ चुके हैं। और इस खबर पर भी हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव जुड़े हुए हैं। गौरव, जिस तरह से कोरोना फैलता हुआ नजर आ रहा है, एक बार फिर अपने पैर पसारता हुआ नजर आ रहा है, अब ये संसद तक पहुंच गया है, क्या कहेंगे?
चिंता की विषय बात है शिखा, क्योंकि जिस तरह से कोरोना अगर संसद में किसी व्यक्ति को कोरोना पॉजिटिव आया है, हालांकि उसकी, उनकी अभी जीनोम सीक्वेंसिंग नहीं हुई है, ये कोरोना का कौन सा वेरिएंट अभी साफ नहीं हो पाया है, पर निश्चित रूप से ये चिंता का विषय है, क्योंकि लगभग लगभग क्योंकि जो भी है जनप्रतिनिधि हैं और वहाँ पर शामिल रहते हैं, संसद की समय कार्रवाई चल रही है, तमाम अधिनियम बनाए जा रहे हैं, अभी कैबिनेट प्रस्ताव पास हुआ था, उस पर भी चर्चा होना बाकी था। तो तमाम ऐसी चिंता की बात इसलिए है क्योंकि वहाँ पर समाज के प्रतिनिधि बैठते हैं और सांसद बैठते हैं। अगर मैं दानिश अली की बात करूँ तो ये उत्तर प्रदेश के अमरोहा से बहुजन समाज पार्टी के सांसद हैं और ये लगातार जो सदन की कार्रवाई है, जो सत्र चलता है उसमें हमेशा शामिल होते थे। इस बार भी शामिल होते, बिल्कुल रूटीन में शामिल होते थे, कभी इनका ऐसा नहीं होता था कि शामिल ना हो। तो माना जाता है कि जो उनको तो अपनी जीनोम सीक्वेंसिंग करानी करानी है, इसके साथ ही साथ जो भी उस समय संसद में मौजूद रहा है सत्र में, उनकी सभी की जांच होनी पड़ेगी, करनी पड़ेगी और साथ ही साथ उनकी सभी लोगों की जो जांच है, जो कोरोना का जो अपडेट है, वो जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजना पड़ेगा, तभी स्पष्ट हो पाएगा कि दानिश अली अगर ओमिक्रॉन से से पीड़ित थे, संक्रमित थे, तो कितने लोगों की ओमिक्रॉन से से संक्रमित होने की संभावना है, क्योंकि ये जो, जो वेरिएंट है ये पिछले वेरिएंट यानी डेल्टा वेरिएंट की तुलना में लगभग लगभग सात गुना तेजी से फैलता है। तो बड़ा प्रश्न रहेगा और अब इस दिशा में सरकार को बड़ा बड़ा कदम उठाना पड़ेगा और जितने भी सांसद हैं सभी की जांच करना अब आवश्यक हो गया है, क्योंकि अगर जांच नहीं होगी तो संक्रमण फैलने का पूरी पूरी आशंका रहेगी और फैल सकता है।
अगर बात करें प्रबंधन की, तो जिस तरह से संसद में प्रबंध किए गए हैं, सोशल डिस्टेंसिंग की बात करें या फिर जो है टेस्टिंग की बात करें, तो क्या लगता है क्या सब में फैल सकता है ये कोरोना? क्या कुछ लापरवाही आई है देखने में?
नहीं, लापरवाही तो बिल्कुल है, पर इस समय चूंकि ये जो, जो वेरिएंट है इसके लक्षण कोई खास नहीं है, कोई बुखार भी नहीं हो रहा है, कोई जुकाम भी नहीं हो रहा है, केवल आपका हड्डियों में दर्द होता है या थकावट होती है, ये सामान्य लक्षण है। जो, जो एक कोरोना के डेल्टा वेरिएंट में एक समस्या थी कि आदमी की सूंघने की स्वाद भी खत्म हो जाता था, ऐसे कोई भी लक्षण इस वेरिएंट में नहीं है। इससे इसकी पहचान करना बहुत मुश्किल है। अगर आदमी को नॉर्मल थकान और होती है तो वो अमूमन सर्दी भी माना जा सकती है कि हाँ सर्दी लग गई है, या तमाम अन्य फ्लू भी मान सकते हैं। पर जिस तरह से उनका संक्रमण पाया गया है तो निश्चित रूप से जितने भी लोग हैं उन सबकी आरटीपीसीआर जांच होगी और साथ ही साथ जिनमें भी कोई भी लक्षण पाए जाते हैं तो उनको आइसोलेशन भी करना पड़ेगा और साथ ही साथ सारे जो जिन लोगों की भी संक्रमण की आशंका रहेगी उन सभी के सैंपल जो है जीनोम सीक्वेंसिंग के भेजे जाएंगे कि ये जो संक्रमण है ये डेल्टा वेरिएंट है, अल्फा है या ओमिक्रॉन है।
तरह से सांसद कुंवर दानिश अली ने ये सराहनीय काम करा है, खुद ट्वीट करके लोगों को जागरूक किया है, जानकारी दी है कि वो कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं, जो भी उनके संपर्क में आए हैं वो दूर रहें, अपनी टेस्टिंग फिर से करवा लें और जो है क्वारंटाइन हो जाए। तो ये क्या कहेंगे इसमें, कितना सराहनीय कदम है और जो भी लोग पॉजिटिव होते हैं उन्हें कैसे दूरी बनाई जानी चाहिए दूसरों से?
नहीं, बिल्कुल सही बात कही। इसके पहले भी तमाम राजनीतिक हस्तियां रही हैं, अगर कोई कार्यक्रम होता था या उनके बाद में संक्रमण की स्थिति होती थी या संक्रमण पाए जाते थे तो वो अपने ट्विटर के माध्यम से, अन्य व्यवस्थाओं के माध्यम से वो ये साफ कर देते थे कि मैं मुझे संक्रमण है, मैं कोरोना पॉजिटिव पाया गया हूँ और मुझसे जुड़े हुए लोग जो भी मेरे संपर्क में आए हों वो टेस्टिंग करा लें और अपने आप को आइसोलेट रखें।
जी
तो ऐसी जो प्रतिक्रिया है इसके पहले भी राजनीतिक दलों वालों द्वारा आई है, जो राजनेता थे उन्होंने इसकी प्रतिक्रिया दी थी और ऐसी प्रतिक्रिया दानिश अली ने दी है और सही कदम है, क्योंकि अगर आप साफ-साफ बता देंगे तो कम से कम जो लोग आपसे जुड़ा जुड़े हुए थे या आपके संपर्क में आए थे वो लोग सावधान हो जाएंगे और कम से कम खुद से दूसरों की दूरी बना के रखेंगे जिससे संक्रमण और लोगों में ना फैल सके।
जी गौरव, जिस तरह से 200 मामले सामने आ चुके हैं ओमिक्रॉन के और धीरे-धीरे ये बढ़ भी जाएंगे, तो क्या लॉकडाउन ही एकमात्र उपाय है इस वेरिएंट को रोकने का? क्योंकि वेरिएंट तो फैलेगा ही, जैसे पहले भी हमने देखा वेरिएंट फैल रहे थे, लेकिन हमको अर्थव्यवस्था भी बचानी है, लेकिन क्या ज्यादा जरूरी है?
देखिए शिखा, मैं आपको बताऊँ कि अगर इस वेरिएंट की बात करें तो अगर हम विदेशों की बात करें, लगभग लगभग अस्सी से ज़्यादा देशों में फैल चुका है। भारत में भी दो सौ मामले आ चुके हैं। सबसे ज़्यादा मामले महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात और दिल्ली से आए हैं। पर अगर इसकी एक मृत्यु दर की बात करें तो मृत्यु दर अभी उतनी नहीं है कि आदमी ज़्यादा चिंता की बात है। हालांकि मामले बढ़ रहे हैं, आने वाले समय में मामले किस तरह से घातक होंगे, कितनी मृत्यु दर बढ़ेगी, कितने लोग मरेंगे, वो तो साफ नहीं है कि जब फैलता है तो पिछली बार भी आपने देखा था एकदम से अप्रैल में स्थिति पैनिक हो गई थी, तमाम चीज़ें व्यवस्थाएं चरमरा गई थी। तो बड़ी बात नहीं है, फिलहाल एक राहत की बात जरूर है कि मृत्यु दर उतनी नहीं है और कई लोग जो ओमिक्रॉन से पीड़ित भी हुए थे वो भी निगेटिव हो गए हैं। तो फिलहाल संशय इस बात पर है कि अभी मृत्यु दर कितनी है कि विदेशों में भी अगर मामले बढ़ रहे हैं, विदेशों में मामले हज़ारों में आ रहे हैं, लाखों मामले आ रहे हैं, पर मृत्यु दर की बात करें तो मृत्यु दर विशेष खास नहीं है, तो थोड़ी सी राहत की बात है। और साथ ही साथ अगर हम अपने देश की बात करें तो यहाँ पर जो गाइडलाइंस कोविड की थी उनको फॉलो करना पड़ेगा। उन गाइडलाइंस के माध्यम से अपने आप को बचा सकेंगे, भीड़ भाड़ वाली जगह पर बचना पड़ेगा। और साथ ही साथ जो गाइडलाइंस गवर्नमेंट बना रही है उनको विशेष रूप से फॉलो कराना आवश्यक हो जाता है। जब तक आप उनका बेहतर क्रियान्वयन नहीं करेंगे तब तक इस बीमारी को आप फैलने से रोक नहीं सकते।
जी गौरव, विदेशों में जिस तरह से कोरोना के मामले फैल रहे हैं, क्या हम कह सकते हैं कि वहां पे लापरवाही बरती गई या फिर वैक्सीनेशन का अभाव है? क्योंकि देश में हमारे यहाँ वैक्सीनेशन काफी ज्यादा संख्या में हो चुका है, तो हम इसलिए मान सकते हैं कि यहाँ पे अभी इतना असर देखने को नहीं मिल रहा है।
वैक्सीनेशन तो हुआ है और निश्चित रूप से अलग अलग इंसान की अलग अलग इम्यूनिटी होती है शिखा, कि किसी पर असर करती किसी पर असर नहीं करती है। हालांकि मैं आपको बता दूं जो दानिश अली थे इनको भी दोनों डोज लग चुकी थी, हालांकि इन पर संक्रमण हुआ और संक्रमित हो गए। पर सबसे बड़ी बात है, मैंने आपको वही बताया कि अभी जीनोम सीक्वेंसिंग नहीं हुई है कि उनको ओमिक्रॉन है या डेल्टा वेरिएंट है या अल्फा है। पर सबसे बड़ी बात है आदमी की इम्यूनिटी, आदमी की प्रतिरोधक क्षमता रोगों के प्रति आपके शरीर में अलग अलग होती है, किसी की बहुत बेहतर होती है, किसी की खराब होती है, और जिसकी खराब होती है वो जल्दी संक्रमित हो जाता है। तो इसमें वैक्सीन का भी एक रोल है। इसके साथ ही साथ जिस तरह से हमारे यहाँ वैक्सीनेशन अभियान चल रहा है, अधिकांश लोग, अगर मैं बात करूँ तो आधी आबादी के लगभग लगभग हम वैक्सीनेशन हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश में भी बड़े जोरों से चल रहा है, लगातार लोगों को वैक्सीन करने का प्रयास किया जा रहा है। पर अगर संक्रमण की बात करें तो ये कोई आवश्यक नहीं है कि आपको अगर वैक्सीनेशन लगी है तो आप संक्रमित नहीं हो, क्योंकि हर वेरिएंट की अपनी एक फिलोसफी होती है, अपनी एक व्यवस्था होती है, अपना एक स्ट्राइक होता है, अपना एक डीएनए होता है। वो आपके वैक्सीन से, वो आपकी जो वैक्सीन की दोनों डोज लगी वो उसको रोक पाएंगी नहीं रोक पाएंगी, ये फिलहाल अभी इस पर सर्च चल रहा है, इस पर अनुसंधान चल रहा है, इस पर रिसर्च चल रही है। पर एक बात जरूर सामने आई है कि अगर बूस्टर डोज लगा दी जाएगी तो बहुत हद तक बीमारी बचा सकता है। हालांकि बूस्टर डोज की व्यवस्था अभी देश में केवल बात चल रही है, कब तक लगेगी ये अभी तक किसी को नहीं पता है, और कैसे लगेगी, किस तरह से क्रियान्वयन किया जाएगा, क्योंकि अभी भी पहली और दूसरी डोज को लगाने के लिए अभियान चलाया जा रहा है, और बूस्टर डोज कैसे लगाई जाएगी जो फिलहाल गवर्नमेंट ही निर्धारित करेगी। पर लगातार स्वास्थ्य मंत्रालय इसकी बैठक कर रहा है और तमाम माध्यमों से इसको रोकने का प्रयास किया जाए, किस तरह रोका जाए, और साथ ही साथ अलग राज्यों के लिए गाइडलाइन जारी की गई है। जल्दी कुछ कड़े कदम उठाए जा सकेंगे जिससे बीमारियों को अलग राज्यों में फैलने से रोका जा सके।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे।
एक तरफ जहाँ हाल ही में तीन दिन पूर्व रायबरेली आई कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने मैं लड़की हूं लड़ सकती हूं का कार्यक्रम कर महिलाओं को नारी सशक्तिकरण के लिए जागरूक किया, तो वहीं सलोन कोतवाली क्षेत्र के महाराजगंज किठावा गांव का एक ऐसा मामला सामने आया है जहां छेड़खानी की शिकार हुई पीड़िता सिरफिरे दबंगों के आतंक से गांव पलायन कर परिवार सहित अपने मायके चली गई है और पीड़िता पुलिस से न्याय की गुहार लगाती हुई नजर आ रही है, पर पुलिस मदद करने के बजाय उल्टा पीड़िता के मायके पहुंचकर पीड़िता को धमकाते हुए सुलह का दबाव बनाने लगी। अब देखना यह है कि क्या पुलिस पीड़िता को न्याय दिला पाती है या फिर आरोपियों की ही पैरवी करती रहेगी। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता ओम शंकर जुड़ चुके हैं रायबरेली से। ओम शंकर, जिस तरह का ये मामला सामने आया है तो पुलिस की इतनी लापरवाही क्यों देखने को मिल रही है? जो पीड़ित हैं उनकी तरफदारी ना करके दबंगों की तरफदारी क्यों कर रही है?
देखिए, रायबरेली जिले की कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। चाहे योगी सरकार के द्वारा चलाया जाए मिशन शक्ति हो, चाहे प्रियंका गांधी द्वारा दिया गया नारा लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, इन सब बातों का रायबरेली पुलिस अधीक्षक पर या रायबरेली की पुलिस पर कोई भी असर होता नहीं दिख रहा है। एक महिला का पति आवारा जानवर को भगाने के लिए रात में खेत पर जाता है, उसी समय तीन लोग उसके घर में घुसकर उसकी पत्नी से छेड़छाड़ करते हैं और जब वो आदमी लौट कर आता है खेत से तो उसके साथ मारपीट भी करी जाती है। और आपको एक हैरानी की बात और बता दूं, कम से कम एक दर्जन से अधिक महिलाओं और लड़कियों के अज्ञात शव इस जिले में मिल चुके हैं, लेकिन अभी तक उन शवों की शिनाख्त तक नहीं कर पाई है रायबरेली पुलिस।
क्या इस पे कोई एक्शन लिया जाना चाहिए? पुलिस जो इतनी नाकामी दिखा रही है, लापरवाही कर रही है, तो इसके ऊपर क्या एक्शन लिया जाना चाहिए?
हाँ बिल्कुल एक्शन लिया जाना चाहिए, संबंधित थाना अध्यक्ष के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए, दोषियों के खिलाफ। लेकिन जब उस संबंधित थाने की पुलिस ही सुलह कराने के लिए उस दबंगों पर पीड़ित पक्ष में दबाव बना रहा है और हालात ये हो चुके हैं कि वो महिला गांव छोड़कर अपने मायके जा चुकी है। अब हालांकि पुलिस के उच्च अधिकारियों में ये मामला संज्ञान में आने के बाद कहीं ना कहीं एक न्याय की आस जगी है।
पीड़ितों का क्या कहना है, क्या वो सुलह करने के लिए तैयार हो गए हैं?
नहीं नहीं, सुलह के लिए नहीं तैयार है, लेकिन सलोन जो कोतवाली है वहां की पुलिस जो है वो बराबर दबाव बनाए है, चाहे वो दबंगों से पैसे लिए हो, चाहे राजनीतिक रसूख हो या उच्च अधिकारियों का दबाव हो, कहीं ना कहीं उनके दबाव के कारण ही दबंगों से ज्यादा तो ये दबंगई कर रहे हैं सलवन पुलिस वाले, जो सिपाही तो, इसको दबाव बना रहे हैं सुलह के लिए, और वो महिला जो है वो अपने मायके जा चुकी है।
जी बिल्कुल, क्या इस तरह का पलायन पहले भी देखने को मिला है दबंगों की वजह से?
जी हाँ, महिलाओं पर अत्याचार की घटना ये कोई पहली नहीं है। अगर देखा जाए तो प्रतिदिन रायबरेली जिले में एक से दो महिलाएं किसी न किसी रूप में हिंसा का शिकार होती है, लेकिन पुलिस वही जो है सुलहनामा करवाती है या मामूली धाराओं में चालान कर देती है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता ओम शंकर जुड़े थे रायबरेली से।
चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।